डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। मकर यानी कि CAPRICORN के लिए बृहस्पति वक्री हो रहे हैं 29 July 2022 को। बृहस्पति बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रह हैं। हर कुंडली में दो भावों का उनके पास स्वामित्व होता है, कई भावों का उनके पास कारकत्व होता है, कई चीज़ों के कारक होते हैं। एक नैसर्गिक शुभ ग्रह है। आपके जीवन के प्रमुख जितने भी कार्य हैं उसमें कहीं ना कहीं बृहस्पति का कुछ ना कुछ लेना देना होता है। जब इतने महत्वपूर्ण ग्रह अपनी परिस्थिति में कुछ बदलाव अनुभव करते हैं, यानी कि राशि परिवर्तन करते हैं, वक्री होते हैं, वक्री से मार्गी होते हैं, कुछ भी होता है परिवर्तन, तो आपके जीवन पर भी उसका प्रभाव पड़ेगा ही। तो यह वीडियो इसी बारे में है। कहाँ से देखें राशिफल? मेरे हिसाब से यदि लग्न से देखते हैं कोई भी बड़ा राशिफल, दैनिक राशिफल को छोड़कर, तो अच्छे प्रभाव मिलते हैं। सेकंड ऑप्शन आपका जन्म राशि ही होता है। यदि आपको अपनी अपना नाम कंफर्म है कि वो राशि के आधार पर पड़ा है, तभी अपनी नाम राशि से देखें, वरना कोई फ़ायदा ज़्यादा उसका होता नहीं है। आपके जीवन के प्रमुख एस्पेक्ट्स जितने भी हैं उस पर इस बृहस्पति के वक्री होने का क्या प्रभाव रहेगा, इसके बारे में मैं विवेचना करूंगा और इसके साथ ही एक उपाय भी अवश्य बताऊंगा जिसके करने से आपके लिए ये जो बृहस्पति महाराज वक्री हो रहे हैं उसका सकारात्मक प्रभाव बढ़े, नकारात्मक प्रभाव कम हो। तो शुरुआत करते हैं मकर के लिए कैसा रहेगा बृहस्पति का वक्री होना 29 July को, इस राशिफल का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। शुरुआत करेंगे जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। बृहस्पति तीसरे भाव में रहेंगे आपके, ऑलरेडी तीसरे भाव में ही थे, जब वक्री हो जाएंगे 29 July को तो तीसरे भाव में ही रहेंगे। वक्री ग्रह बहुत स्ट्रांग हो जाता है, पॉजिटिव नेगेटिव अलग चीज़ होती है, स्ट्रांग हो जाता है। तीसरे भाव में है, वक्री हो गए। सबसे पहली चीज़ जो आप अपने जीवन में जिस चीज़ का बदलाव आप महसूस करेंगे वह ये होगा कि बहुत एक्टिव हो जाएंगे आप। यदि लेजीनेस रहती थी, कार्यों को टालते थे, कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, देख लेंगे, इन चीज़ों में बदलाव आएगा, आप काफ़ी एक्टिव हो जाएंगे।
वक्री ग्रह साहस बहुत देता है, मेहनत बहुत कराता है और जब तीसरे ही भाव में बैठे हैं तो मेहनत और करवाएंगे, पराक्रम और बढ़वाएंगे, साहस और बढ़वाएंगे और ये सारी चीज़ें भी आपको बहुत मदद करने वाली है। रुके हुए काम अपने सामर्थ्य से पूरे कर पाएंगे। तीन सात ग्यारह काम त्रिकोण भाव है, तो यहाँ पर बैठकर कोई जो ग्रह वक्री होता है वो भी बृहस्पति जैसा, मतलब कि आप अपनी इच्छाएं पूरी करने के लिए पूरी कोशिश करेंगे और उस कोशिश के आपको बहुत हद तक अच्छे परिणाम भी प्राप्त होंगे। तीसरा भाव है अपनी ही राशि में है बृहस्पति। इसका मतलब यह है कि आपको कई जगह से रिकग्निशन भी मिलेगी। यदि कुछ अच्छे कार्य करेंगे, मेहनत करेंगे, कुछ सफलता पाएंगे तो सिर्फ वो पैसे के हिसाब से सफलता नहीं होगी, आपको उसका मान सम्मान, उसका रिकग्निशन भी अवश्य प्राप्त होगा। यहाँ सर यहाँ से बैठकर बृहस्पति पांचवी दृष्टि डालते हैं आपके सातवें स्थान पर। साफ बता रहा है कि शादी यदि आपकी टल रही थी, डिले हो रही थी, तो ये जो चार महीने का पीरियड रहेगा जब बृहस्पति वक्री रहेंगे तो उसमें बात बन सकती है, लेकिन वक्री हैं, चीज़ें आराम से नहीं देंगे। मेहनत करेंगे तो आप देखेंगे अचानक से परिवर्तन होगा। जो लोग, जो चीज़ें, जो परिस्थितियां आपके हित में नहीं जा रही थी वो आपके फेवर में हो जाएंगी, लेकिन उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि वक्री हैं। बिजनेस के लिए ओवरऑल अच्छा समय है, मान सम्मान के लिए अच्छा समय है। इसके बारे में आगे बात करेंगे जब उनके सेक्शंस आएंगे। यहाँ से बैठकर उनकी सातवीं दृष्टि रहेगी नवम स्थान पर। धर्म के प्रति रुचि बढ़ेगी। भाग्य तो साथ देगा, लेकिन भाग्य पर ज़्यादा डिपेंडेंट रहना पसंद नहीं करेंगे। आप स्वावलंबी रहेंगे, आप कार्यरत रहेंगे, आप बहुत एक्टिव रहेंगे और हर कार्य को पूरे करने का प्रयास तो करेंगे ही, उसके साथ ही उसमें सफलता भी पाएंगे। तीसरे भाव में कोई ग्रह यदि वक्री हो जाता है, तीन छः बारह ग्यारह आठ में भी बहुत हद तक, लेकिन उसके थोड़े सेहत पर नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं। लेकिन तीन छः ग्यारह बारह यहाँ पर ग्रह वक्री होकर कभी-कभी बहुत अच्छा प्रभाव दे देते हैं। तो वैसा ही आपके लिए भी दिख रहा है। सबसे अच्छी चीज़ है कि जो बृहस्पति की नवी दृष्टि रहेगी वो रहेगी लाभ स्थान पर। अब देखिए आपके काम त्रिकोण जो है तीन भाव, तीन सात ग्यारह, तीनों को कनेक्ट कर रहे हैं बृहस्पति। ऐसा करते भी हैं, कहीं पे भी बैठेंगे तो जो तीन त्रिकोण होते हैं, चार तरह के वैसे त्रिकोण होते हैं, धर्म अर्थ काम मोक्ष, तो किसी भी एक में बैठते हैं तो उसके जो बाकी दोनों भाव होते हैं उनको कनेक्ट करते हैं, क्योंकि तीन दृष्टियां हैं, एक पाँच सात और नौ, तो त्रिकोण को प्रभावित करते ही हैं। कई इच्छाएं आपकी पूरी होने वाली हैं।
कई तरह के लाभ आपको मिलने वाले हैं, पैसा बढ़ेगा, लेकिन जैसा मैं बताता आ रहा हूँ कि वक्री ग्रह हैं, आराम से नहीं देंगे, मेहनत करेंगे, थोड़ी सी ज़्यादा करनी पड़ेगी तभी आपको लाभ मिलेंगे, लेकिन बहुत तरह के लाभ मिल सकते हैं, सिर्फ पैसे का लाभ नहीं मिलेगा इस समय में, और भी कई तरह के लाभ आपको प्राप्त हो सकते हैं। कोई बीमारी चल रही थी उससे भी बहुत हद तक निकल सकते हैं। ओवरऑल आपके लिए बृहस्पति का वक्री होना बहुत अच्छा दिख रहा है। कुछ ऐसा भी आप कर सकते हैं, क्योंकि तीसरे स्थान में है कि आप, आपका नाम इतना विख्यात हो जाए कि आपके फैमिली वालों आपके नाम से जाने जाना शुरू कर दें। तो आपके लिए बृहस्पति का वक्री होना 29 जुलाई को बहुत अच्छा दिख रहा है जनरली तो। अब बाकी फिर आगे हर एस्पेक्ट में बात करेंगे, जनरली तो अच्छा दिख रहा है। चलते हैं करियर और बिजनेस की तरफ। देखिए, सबसे पहले बात करेंगे करियर की। दसवें स्थान को देखा जाता है, वहाँ पे केतु ऑलरेडी हैं। अब थोड़ा जो नकारात्मक प्रभाव दे रहे होंगे उसमें कमी आ गई होगी, क्योंकि शुरू में थोड़ा सा नेगेटिव प्रभाव देते हैं कार्य क्षेत्र के लिए। मन नहीं लगता होगा काम पर, काम करने का दिल नहीं करता होगा, जॉब छोड़ने का मन करता होगा। वहाँ पे चीज़ों में सुधार धीरे धीरे आ रहा होगा। अब जो लोग जॉब करते हैं, दसवें स्थान से छठे में बृहस्पति वक्री हो गए। अब ये एक चीज़ तो है कि आपको बहुत कॉम्पिटिटिव बनाएगा, बहुत एक्टिव रहेंगे आप, हर चीज़ को, हर कार्य को एक चैलेंज की तरह लेके चलेंगे, जो कि बहुत अच्छा है। ग्रोथ के चांसेस भी मिलेंगे, लेकिन आपके जो कलीग्स हैं आप उनको बिल्कुल भी नहीं भाएंगे, स्पेशली यदि आपके साथ कुछ अच्छा हो गया तो। यदि आपका प्रमोशन हो गया, आपका नाम हो गया, जो कि लग रहा है चांसेस हैं उस चीज़ के। यदि आपको किसी कार्य के लिए रिकग्निशन मिल गया, आपके अपने सीनियर से, मैनेजमेंट से संबंध और अच्छे हो गए, आपको कहीं से अप्रिसिएशन मिल गया, ये सब चीज़ें यदि आपके साथ हुई, जैसा मैं कह रहा हूँ उसके बहुत चांसेस हैं, आपके कलीग्स को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा और आप भयंकर, छोटी मोटी भी नहीं, भयंकर ऑफिस पॉलिटिक्स का शिकार बनेंगे। आपके जो कलीग्स हैं, आपके जो साथ काम करते हैं, वो बिल्कुल प्रयत्न करेंगे कि आने वाले समय में आपके साथ कुछ अच्छा ना हो। आपके कामों को टोकेंगे, रोकेंगे, आपके कार्यों में विघ्न क्रिएट करेंगे जानबूझकर, और वो चीज़ आपको बहुत परेशान करने वाली है। वैसे समय अच्छा है, लेकिन ऑफिस पॉलिटिक्स से थोड़ा बच के रहें। जानबूझकर आपके लिए कई रुकावटें इस चार महीने के कालखंड में आपके कलीग्स द्वारा उत्पन्न होंगी। लेकिन क्योंकि वक्री हैं, दसवें से छठे में हैं, हर चैलेंज को आप ऑलमोस्ट जीत जाएंगे, लेकिन क्योंकि शत्रुओं की संख्या भी बढ़ जाएगी तो थोड़ा कहीं ना कहीं प्रॉब्लम भी हो सकती है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, बिजनेस के लिए समय अच्छा दिख रहा है। सप्तम को देखा जाता है, वहाँ से नवम में है, बृहस्पति हैं, अपनी ही राशि में है और सप्तम को देखेंगे भी, तो जो कार्य नहीं बन पा रहे थे, जहाँ पे हाथ आते आते ऑफर्स निकल रहे थे, कोई ऑर्डर आ रहा था, एकदम एंड स्टेज पर पेमेंट करनी होती थी, तभी जो क्लाइंट है फ़ोन उठाना बंद कर देते थे, ये सब चीज़ें यदि हो रही थी तो आपके लिए अच्छा रहेगा, बदलाव होगा और इन चार महीने में अपने बिजनेस में कुछ बहुत अच्छा कर पाएंगे। तो जॉब के लिए वैसे अच्छा है, लेकिन ऑफिस पॉलिटिक्स का शिकार बनेंगे। बिजनेस के लिए ओवरऑल अच्छा ही रहेगा। यदि आप कंसल्टेशन, कंप्यूटर्स, IT से जुड़ी जॉब करते हैं, लाभ होगा। यदि आप मैनेजमेंट, फाइनेंस और एजुकेशन संबंधित कोई बिजनेस करते हैं तो आपके लिए। अब बात करते हैं पैसे की और एक्सपेंसेस की। पैसा क्या आएगा? देखिए, लाभ स्थान पर दृष्टि रहेगी बृहस्पति की। नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं, एक तरह के पैसे के कारक भी हैं, तो पैसा तो आएगा, लेकिन जैसा मैं शुरू से कहता आ रहा हूँ इस पूरी श्रृंखला में कि वक्री ग्रह मेहनत कराता है, पैसा तभी मिलेगा जब मेहनत करेंगे। योग बन रहे हैं, लेकिन योग फलीभूत तभी होंगे जब मेहनत करेंगे। इसके साथ ही क्योंकि शनिदेव की भी दृष्टि परस्पर बनी रहेगी, शनिदेव लग्न के स्वामी होने के साथ साथ धन भाव के भी स्वामी हैं, तो आप अपनी इच्छा पूर्ति हेतु तो धन कमा ही लेंगे। अब वो इच्छा आपकी कितनी बड़ी है, आप एक नॉर्मल गाड़ी खरीदना चाहते हैं या एक लग्जूरियस कार, तो उसके हिसाब से ये तय होगा कि आप कितना पैसा कमा पाएंगे। इच्छाएं बड़ी होंगी तो पैसा भी इस समय में ज़्यादा आएगा। तो पैसे के हिसाब से तो, इनकम के हिसाब से तो ये समय बहुत अच्छा है। खर्चे भी ज़्यादा होंगे, लेकिन क्योंकि काम त्रिकोण पर प्रभाव है तो इच्छाएं जैसा मैंने कहा बढ़ेंगी। अब इच्छाएं बढ़ रही हैं तो खर्चा भी बढ़ेगा। तो इस पूरे चार महीने के समय में ये समझ लीजिए कि आपके पास पैसा तो आएगा, लेकिन वो टिकना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि आप खर्च उसको सारा कर देंगे। कहाँ कहाँ पे करेंगे? यात्राओं पर बहुत करेंगे, अपने आप को अपग्रेड करने के लिए, अपने आप को और प्रेजेंटेबल बनाने के लिए, अपने लाइफस्टाइल को ही चेंज करने का प्रयास करेंगे। और वैसे भी छोटी छोटी इच्छाएं आपकी जो बहुत सारी होंगी जो शायद नहीं इससे पहले पूरा कर पा रहे थे। कई बार होता है लोगों के पास पैसा भी होता है लेकिन वो थोड़ा सहम जाते हैं, थोड़ा हिचक जाते हैं पैसा खर्च करने से पहले। फिर एक ऐसा फेज़ आता है जब वो व्यक्ति बहुत सारा पैसा खर्च करता है अचानक से। वही फेज़ आपका आने वाला है, आपकी जो स्पेंडिंग होगी वो थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, अगर पैसा आ रहा है तो कभी-कभी अपने ऊपर खर्च करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मिला जुला सा दिख रहा है आपके लिए पैसा और खर्चा। अब चलते हैं लव लाइफ और मैरिड लाइफ की तरफ। सबसे पहले लव लाइफ की बात करेंगे। ये समय उनके लिए बहुत अच्छा है जिनका ब्रेकअप रिसेंटली हुआ होगा।
चांसेस हैं कि एक मौका आप, आपको और मिल सकता है, भाग्य एक मौका आपको और देगा चीज़ों को सॉर्ट आउट करने का। और यदि रिसेंटली ब्रेकअप हुआ होगा एक महीने के अंदर अंदर तो शायद चीज़ें दोबारा पटरी पर आ जाएं। हो सकता है एक बार दोबारा आपका पैचअप हो जाए। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन हो गया था, वहाँ से भी चीज़ें ठीक हो सकती हैं। तो लव लाइफ के लिए ओवरऑल तो अच्छा दिख रहा है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, चीज़ें आगे बढ़ेंगी। यदि इससे पहले आप एक पेज पे नहीं थे, आप कुछ और चाहते थे, आपके पार्टनर कुछ और चाहते थे, अलग अलग डायरेक्शन में जाते थे सब, तो यदि थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे आप तो आपके पार्टनर भी उसको रेसिप्रोकेट करेंगे और आपका जो रिलेशनशिप है वो एक सही डायरेक्शन में जाना शुरू हो जाएगा। लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप चल चुका है तो वो शादी की तरफ भी बढ़ सकता है। अच्छा समय है अपने रिलेशनशिप को मैनेज करने के लिए, चार महीने बहुत अच्छे रहेंगे। वैवाहिक जीवन की जहाँ तक बात है उसके लिए भी समय ठीक दिख रहा है। जिनकी नई नई शादी हुई है वो मैच्योरिटी की तरफ जाएंगे, उनका वैवाहिक जीवन मैच्योरिटी के स्टेज पे आएगा और एक दूसरे को, सिचुएशन को, परिस्थितियों को, हर चीज़ को समझते हुए आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। ये उनके लिए बहुत अच्छा समय है जिनकी शादी टल रही थी, शादी में कुछ ना कुछ विघ्न ही आ रहे थे, अचानक से शादी के योग आपके लिए बनेंगे। जो वैवाहिक लोग हैं और एक शिशु की जिनको चेष्टा है, जो फैमिली प्लानिंग करना चाहते हैं लेकिन नहीं बात बन रही, उनके लिए भी चार महीने बहुत अच्छे हैं। फैमिली प्लानिंग के लिए, शिशु के लिए चार महीने अच्छे हैं। तो overall love life, married life दोनों के लिए ही समय अच्छा दिख रहा है। अब चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ। स्टूडेंट्स के लिए आ, समय बहुत अच्छा है क्योंकि पंचम स्थान को देखा जाता है, वहाँ से ग्यारहवें में है, लेकिन जैसा मैं शुरू से कह रहा हूँ वक्री हैं, लग्न से तीसरे में, पंचम से ग्यारहवें में। मेहनत करेंगे उसके कई गुना फल मिलेंगे। मेहनत से पीछे हट गए तो फल मिलना तो दूर की बात, कुछ नुकसान ही होगा। खाली मत बैठिएगा, प्रयास मत छोड़िएगा, हाथ पर हाथ धर के नहीं बैठना। ये समय है स्टूडेंट्स के लिए कि जितना आप एक्टिव हो सकते हैं उतना होइए। सोशल बनिए, सोशल उन लोगों के साथ बनिए जो आपकी ही विचारधारा के साथ हो, जिनका एम आपके जैसा ही हो, उन्हीं के साथ रहकर आप आगे बढ़ पाएंगे। अपनी संगत को थोड़ा सुधारिएगा। ठीक है, दोस्ती जब होती है तो अनकंडीशनल ही होती है माना, लेकिन इसमें भी थोड़ा सिलेक्टिव कभी-कभी हुआ जा सकता है। जब आपको आगे बढ़ना है, अपने स्टडीज़ के बाद फिर करियर की तरफ जाना है, तो ठीक है, एक कुछ दोस्त आपके होते हैं जो अच्छा टाइम स्पेंड करने के लिए होते हैं, बचपन के दोस्त होते हैं। ऐसे भी दोस्त रखिएगा जो आपको अपने एम में, अपने स्टडीज़ में आगे लेके जा पाएँ, जिनके साथ ग्रुप डिस्कशंस, ग्रुप स्टडीज़ आप कर पाएँ। ओवरऑल स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है। जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं समय अच्छा है, लेकिन अपने written skills, oral skills, communicative skills पर काम कीजिएगा, क्योंकि शायद सब कुछ आते हुए भी जब एग्ज़ाम लिखने आएंगे तो कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे ढंग से। अब वो रिटर्न कम्युनिकेशन भी हो सकती है, आपका कोई वाइवा आदि है, इंटरव्यू है, तो उसमें भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो अपने कम्युनिकेशन पे ध्यान देंगे तो चार महीने में कुछ अच्छा कर पाएंगे। क्योंकि नवम भाव को देखेंगे, हायर स्टडीज़ वहाँ से देखते हैं, तो वह स्टूडेंट्स जो हायर स्टडीज़ करते हैं, स्पेशली साइंस टेक्नोलॉजी के फील्ड में या फिर हेल्थ केयर के फील्ड में, उनके लिए ये पूरे जो चार महीने हैं ये बहुत अच्छे रहने वाले हैं। हो सकता है आपको कहीं यात्रा पर जाने का भी मौका मिले अपने हायर स्टडीज़ के संबंध में ही, और वो भी शायद पूरा स्पॉन्सर्ड ट्रिप होगा। जहाँ पे भी आप पढ़ते हैं आपको कोई या तो स्पॉन्सर मिल सकता है या फिर कॉलेज की तरफ से ही, यूनिवर्सिटी की तरफ से ही आपको कहीं जाना पड़ सकता है। तो ओवरऑल स्टूडेंट्स, हायर स्टूडेंट्स जो हायर स्टडीज़ करते हैं उन स्टूडेंट्स दोनों के लिए ही समय अच्छा है। चलते हैं सेहत की तरफ। वक्री ग्रह सेहत पर नकारात्मक प्रभाव डालता है, तो सेहत पर कुछ ना कुछ इसका नकारात्मक प्रभाव रहेगा। ऑलरेडी आपके लग्न में शनिदेव होंगे, जो लग्न के स्वामी हैं, वो भी वक्री होंगे, वो रहेंगे अक्टूबर तक वक्री, बृहस्पति रहेंगे नवंबर के एंड तक वक्री। तो ये तीन महीने चार महीने थोड़ा सेहत पर नकारात्मक हो सकते हैं। थायराइड की प्रॉब्लम है, दिक्कतें बहुत बढ़ जाएंगी। गले के रोग बहुत तंग करेंगे, शोल्डर के आसपास कोई इंजरी हो सकती है, आ, कुछ प्रॉब्लम और आ सकती है, डिसलोकेशन हो सकता है, कुछ हार्मोनल डिसऑर्डर्स बहुत तंग करेंगे। पुरुषों में प्रोस्टेट की प्रॉब्लम, महिलाओं में यूट्रस की प्रॉब्लम। इसके साथ ही जॉइंट्स पेन बहुत तंग करेंगे, स्पेशली जो थोड़े से वृद्ध हैं। एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी। और इसके साथ ही छोटी छोटी समय पर, छोटी छोटी देरी में आप बीमार पड़ते रहेंगे। बीमार इन केस मतलब कि फीवर नहीं होगा, लेकिन अच्छा फील नहीं करेंगे। जैसे कभी कभी हमारे साथ होता है कि पता ही नहीं चलता क्या हो रहा है, बीमार भी नहीं है, फीवर भी नहीं है, लेकिन अच्छा फील नहीं करते। वो जो फीलिंग होगी वो आपको बहुत बार रहेगी और वो आपके कई कार्यों में भी विघ्न डालेगी। लोअर बॉडी में भी कोई नसों की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। तो इन सब चीज़ों का थोड़ा ध्यान दीजिए। आपके लिए उपाय क्या है? आपको उनतीस जुलाई को या उससे एक दो दिन पहले या एक दो दिन बाद भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि एग्जैक्टली उसी दिन जाना है, उस दिन जाएंगे तो अच्छा रहेगा। किसी भी शिव मंदिर में जाइएगा, पूरे शिव परिवार का आपने पंचामृत से अभिषेक करना है। पंचामृत से अभिषेक करने के बाद फिर से स्नान कराइएगा गंगा जल से। गंगा जल नहीं मिले तो नॉर्मल जल से करा सकते हैं। उसके बाद शिवलिंग पर आपको 21 बेलपत्र अर्पण करने हैं। वहाँ बैठकर आपको शिव जी की एक बार आरती करनी है। उसके साथ ही आपको उसी मंदिर में कुछ दक्षिणा, चावल और चीनी ये दान में दे के आने हैं। ये उपाय कर लीजिएगा, आपके लिए बृहस्पति अच्छा ही फल देंगे। आशा करता हूँ वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।